Welcome to Testy Codeiz. मेरा नाम आशीष है और आज के इस ट्यूटोरियल में आपको बताने वाला हूँ H T M L document के हेड सेक्शन के नेक्स्ट टैग जिसका नाम है टाइटल टैग, Style tag. ठीक है, टाइटल टैग मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देख लीजिए क्योंकि उसका इम्पोर्टेंस है और इस टैग का भी बहुत इंपॉर्टेंस है। इस टैग का तो थोड़ा उससे कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंस है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Style tag, पहले तो मैं ये बता दूँ Style tag होता क्या है। Style tag is used for the formatting the web content. ठीक है, Style tag को हम वेब फॉर्मेटिंग करने के लिए, वेब कंटेंट को फॉर्मेटिंग करने के लिए यूज करते हैं। और इसमें हम अगर अपनी भाषा में कहें तो हम Style tag को वेब कंटेंट के मतलब जैसे कुछ इमेज हैं, पैराग्राफ्स हैं, headings हैं और कुछ वीडियोस हैं, तो उसे मतलब कस्टमाइज कर सकते हैं, मतलब अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर सपोज है, है, कोई पैराग्राफ है तो उसे कलर प्रोवाइड करा सकते हैं, फॉन्टिंग प्रोवाइड करा सकते हैं, फॉन्ट का साइज बढ़ा सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं, डिक्रीज करते हैं, मैनी थिंग्स आप Style tag से बहुत कुछ कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं चलो दिखाते हैं आपको। ठीक है, <clears throat> मैं नोटपैड पे अपना पिछला प्रोग्राम ओपन कर लिया हूँ, जो पिछला टैग बताया था, ये देखो टाइटल टैग बताया था, आज Style tag बताऊंगा। तो मैंने एक Style tag लिखा और हाँ, यहाँ पे टाइप देना मस्ट है, मस्ट मतलब नहीं भी है, आप नहीं देंगे तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अब जो लेटेस्ट ब्राउज़र आ रहे हैं और प्लस में आपके एरर होने के इशू चांसेस थोड़ा कम हो जाते हैं इसे लिखने से। बाकी अगर आप इसे हटा देंगे तब भी वर्क करेगा, लगाएंगे तब भी वर्क करेगा। लगाने पर ब्राउज़र ईजिली समझ जाता है कि Style tag का ये कुछ कैरेक्टर लिखेगा, स्टाइल स्टाइलिंग करेगा, तो वो उसके हिसाब से ऑटोमेटिक वो एट्रीब्यूट समझ के वर्क करता है। ठीक है, तो ये जो टाइप है यहाँ पे ये एट्रीब्यूट है Style tag का। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ टैग ले लेता हूँ। ठीक है, ये सारे टैग मैं बताऊंगा, पैराग्राफ वगैरह जो जैसे भी होता है, आप इसके लिए परेशान बिल्कुल भी ना हो। अभी फिर फिलहाल टेस्टिंग पर्पज से अभी स्टार्टिंग चल रहा हूँ ना, अभी पहले H T M L बताया, हेड बताया, टाइटल बताया, अब स्टाइल बता रहा हूँ। फिर अभी आएंगे नेक्स्ट टैग पे, टेंशन ना लो आप। ठीक है, मैंने यहाँ पे लिया hi this is Ashish, sorry this is Ashish. ठीक है, हमने अपना टैग भी क्लोज कर दिया ये। ठीक है, जो टैग ओपन होता है क्लोज होता है। देखो अभी Style tag लगाया हूँ, अब मैं इसे रन भी करा लेता हूँ तुरंत। रन कराया, देखो हाय this is Ashish. तो अब आपके क्वेश्चन अराइज होगा कि Style tag तो मैंने लगाया है पर कोई इसमें स्टाइलिंग तो हुई नहीं है, और अभी मैंने बताया कि इसे मतलब वेब कंटेंट को स्टाइल करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो सर उसके लिए हमें कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ता है। एक्स्ट्रा मतलब हम बताएंगे कैसे कि अपने हम इसी पर्टिकुलर इसी चीज़ को हम कस्टमाइज कर रहे हैं। तो इसे बताने के लिए हर टैग का एक क्लास होता है और एक आईडी होती है। ठीक है, जितने भी टैग बने हैं सबके कुछ न कुछ एट्रीब्यूट्स हैं, कुछ न कुछ क्लासेस हैं, कुछ न कुछ मतलब आईडीज़ हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे वर्क होता है और उस आईडी को वर्क कैसे किया जाता है ये मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, बट आप थोड़ा सा अभी फ़िलहाल इस पे फोकस करो कि मैं इसे कर कैसे रहा हूँ, ठीक है। और आप प्रैक्टिस करते रहो, आपको भी समझ में आएगा। अगर कुछ भी चीज़ समझ नहीं आती तो आप मैं कमेंट में दे सकते हैं। फिलहाल चलो इसमें देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे दिया एक <clears throat> मैंने यहाँ पे दिया डॉट डॉट नेम, ठीक है, इस नाम का एक क्लास दिया एंड then यहाँ पे हम इसका दे रहा हूँ कलर सेमीकोलन, मैंने दिया रेड, ठीक है, क्लोज किया <clears throat> sorry, ठीक है, ये मैंने दिया। अब मैंने इसे क्लास तो दी गया, सॉरी, जो डॉट कभी भी नाम नेम से पहले डॉट लगा रहे हैं तो इसका मतलब ये किसी चीज़ का क्लास है। अगर यहाँ पे हैज़ रहे तो समझ लो वो आईडी है, ठीक है। तो चलो पहले इसे रन करा लेते हैं। इतना हमने किया, अब तो इसे आ जाना चाहिए। ओह, अभी भी नहीं आया, तो चलो इसे अब ये भी बताते हैं क्यों अभी नहीं आया, ठीक है। देखो आ, क्योंकि हमने क्लास नेम तो दे दिया, डिफाइन कर दिया, लेकिन हमने इस क्लास नेम को कॉल कहाँ किया है, किसी पर्टिकुलर सेपरेट एरिया पे कॉल करेंगे तो उसी एरिया पे वर्क करेगा। अब सपोज ये है तो यहाँ पे हम लिखेंगे स्पेस क्लास, ये इसका एट्रीब्यूट है, इस क्लास एट्रीब्यूट है, is equal to यहाँ पे लिखेंगे N A M E and then save करेंगे हम, और जैसे ही सेव करके इसे रिफ्रेश करेंगे again, then it will be work. How, let's see. ये देखो रेड हो गया, जूम कर दे रहा हूँ, ठीक से देख लो, ठीक है। Hi this is Ashish, red colour से दिख रहा है पूरा, ठीक है। तो ये होता है क्लास का वर्क, ठीक है, स्टाइल का वर्क। अच्छा सपोज आपको अगर कोई इशू है, आपको एक आईडी से भी बता देते हैं इसी टाइम, क्योंकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन फिलहाल मैं इसकी स्पेशल क्लास बताऊंगा सीएसएस में, आप उसके लिए परेशान ना हो। मैंने एक और ले ले रहा हूँ पैराग्राफ, ठीक है। मैंने कॉपी किया एंड then यहाँ पे पेस्ट मारा और मैंने लिखा I am twenty one, sorry I am twenty one years old, ठीक है। मैंने ये दिया। अभी भी सेम वर्क करना चाहिए, एग्जैक्टली करेगा क्योंकि दोनों पे एक ही चीज़ कॉल हुआ है, ठीक है। तो चलो कुछ एक्स्ट्रा करते हैं। कैसे, हमने इसे एक और नाम दिया, मैंने दिया हैज़ एज, ठीक है। और इसे क्या कर दिया हमने, इस पे भी उसी तरह किया, बस इस पे डिफरेंट ये है कि इस पे मैं फॉन्ट साइज लगा दिया, फॉन्ट साइज सेमीकोलन मैंने दिया thirty pixel and terminator, and इस पे एक और मैं दे दे रहा हूँ कलर, इसका कलर मैं दे दे रहा हूँ ब्लू, ठीक है। और हाँ, ये कलर का फॉर्मेट भी मैं बताऊंगा, कलर कई सारे कलर फॉर्म में आप कलरफुल कर सकते हैं इसे। फिलहाल अभी इसे देखिए, देखो अभी वर्क नहीं किया, क्यों नहीं किया, क्योंकि हमने अब की एज लिखा है, आईडी बनाया है, ठीक है। लेकिन आईडी को कॉल करने के लिए यहाँ पे क्या लिखा जाएगा हमारा, क्लास नहीं, I D, I D is equal to age, you get it, let's see. ये देखो दिख रहा है, इससे बड़ा वर्ड दिख रहा है, ये hi this is Ashish, I am twenty one years old. तो ये क्या होता है, यही चीज़ होता है स्टाइलिंग करना, ठीक है। तो Style tag का अपना अलग महत्व है, इसमें जितने टैग हैं आपको पढ़ना इंपॉर्टेंट है और सारे टैग का कहीं ना कहीं बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। प्रैक्टिस करने से आपकी हैबिट बनेगी और सारे टैग याद हो जाएंगे। अगर आप बिगिनर हैं, बहुत ज़्यादा बिगिनर हैं, तो आपको बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, और अगर एक बार मेहनत कर लिए तो फिर ये चीज़ ऐसी चीज़ है कि रट जाएगी, और प्लस में इसमें इंटरेस्ट बनता है। जैसे जैसे करते जाओगे कुछ नई चीज़ देखोगे, नई चीज़ देखोगे तो प्लस में करोगे, ठीक है। तो ये इसका प्लस पॉइंट है। तो ये रहा हमारा आज का टाइटल टाइटल टैग के बाद Style tag. अब नेक्स्ट वीडियो में हम एक नए टैग के साथ आएंगे, ठीक है। तब तक आप प्रैक्टिस करते रहिए। अगर कोई इशू हो तो आप हमें कमेंट में मैसेज कर सकते हैं। Okay, bye bye, see you, happy coding, जय हिंद।